तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा है कि आप लोग ठीक ही होंगे। तो आप सभी का स्वागत है यहाँ पे दी गेट के न्यू एपिसोड में। तो वीडियो में आगे जाने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नीचे comment भी कर दीजिएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है, क्योंकि आपका एक comment मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है और भी ऐसी नई नई वीडियो बनाने के लिए। तो ये मेरी आपसे जो है हाथ जोड़ के विनती है कि प्लीज़ आप लोग मेरे लिए 40 comment कर दीजिएगा। अगर आप 40 comment कर दोगे तो अगली बार मैं वीडियो को और लंबा लेके आऊँगा और जल्दी लेके आऊँगा। चलिए अब स्टार्ट करते हैं आपकी जो है वीडियो को। यहाँ पे वीडियो के स्टार्टिंग में सिन बोलता है क्या चर्च, तो यहाँ पे जो लिजार्ड मैन होता है ये बोलते हैं कि हाँ चर्च, चर्च ने ही जो है उन डाकुओं को यहाँ पे जो है भेजा था हमारे ऊपर जो है अटैक करने के लिए। लेकिन देखने से ऐसा लगता है कि उनको पता नहीं था कि उनको कौन सी चीज़ चुरानी है। तो यहाँ पे टीना बोलती कि उनको पता नहीं था कि कौन सी चीज़ चुरानी है, तब भी वो यहाँ पे आ गए थे। तो लिजार्ड बोलते कि हाँ, क्योंकि यहाँ पे उनको लगा कि उनको हमारे ऊपर अटैक करना है और पूरा जो बग्गी है उसको जो है लूट के ले जाना है और सबको जो है मार डालना है। जिसके बाद हम देखते हैं कि फाइनली ये लोग अपनी जगह पे पहुँच जाते हैं। यहाँ पे जो ओल्ड मैन होता है ये बोलते हैं कि तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, और ये तीनों को एक एक पर्ची जो है देता है और ये बोलता है कि तुम लोग इसे रख लो और यहाँ पे इसको गिल को दे देना, जिससे उनको पता चलेगा कि यहाँ पे तुमने जो क्विज़ है उसको जो है पूरा कर दिया है और यहाँ पे हम लोग फिर मिलेंगे फ्यूचर में। यहीं पे सिन पूछता है कि वैसे तुम दोनों क्या करने वाले हो, तो यहाँ पे ये दोनों बोलते कि हम लोग जाएंगे और जो मॉन्स्टर हैं उनको मारेंगे और हमें उम्मीद है कि हम लोग फ्यूचर में यहाँ पे दोबारा मिलेंगे और यहाँ पे जो है साथ में काम करेंगे। जिसके बाद ये लोग चले जाते हैं। जिसके बाद सिन बोलता है कि मुझे लगता है कि आगे के सफ़र के लिए हमें जो एक बग्गी खरीद लेनी चाहिए। तो यहाँ पे टियारा बोलती है क्या तुमको बग्गी में सवारी करना अच्छा लगता है, तो सिन बोलता है कि हाँ, और साथ ही वो जो हमारे फ्यूचर में भी काफ़ी काम आएगा। जिसके बाद ये लोग बग्गी खरीदने आ जाते हैं और यहाँ पे सिन बोलता है कि सारी बग्गी तो एक जैसी दिख रही है और ये बग्गी को देख के काफ़ी खुश होता है और ये बोलता है कि मैं बग्गी को जो है मॉडिफाई करने वाला हूँ। तो यहाँ पे टियारा बोलती कि आखिरकार तुम क्या करने वाले हो, तो सिन बोलता है कि तुम डरो मत, मेरा प्लान सिर्फ इतना है कि मैं बग्गी को जो है मॉडिफाई करूँगा ताकि वो तेज़ी से चल पाए। मुझे लगता है कि हमें एक बड़ी बग्गी लेनी पड़ेगी जिसमें हम आराम से सो पाए। जिसके बाद इनको यहाँ पे जो है एक बग्गी दिख जाती है और ये बोलते कि हाँ ये साइज जो है बिल्कुल अच्छा है, इसके अंदर हम बहुत सारे स्टाफ है उसको भी जो है डाल सकते हैं। तो यहाँ पे टियारा बोलती कि जो मास्टर है वो भी जो है इसको ज्वाइन कर सकती है। जिसके बाद ये लोग इंचार्ज को बुलाते हैं और ये बोलते कि हमें इस बग्गी को लेना है। तो ये बोलता है ठीक है, लेकिन क्या आपके पास यहाँ पे हॉर्स है? तो ये बोलते कि नहीं हमारे पास कोई हॉर्स नहीं है। तो फिर आप में से कोई स्ट्रॉन्ग है इतना कि वो पूरी बग्गी को खींच सकता है? मुझे तो यहाँ पे लगता है कि आप लोगों को एक जो हॉर्स है उसको जो है ले लेना चाहिए। तो यहाँ पे सिन बोलते हैं कि मैं सुना है कि यहाँ पे किसी भी जानवर से काम करवाना जो है इलीगल है। तो यहाँ पे ओनर बोलते हैं कि हाँ आप बिल्कुल सही कह रहे हो, लेकिन अगर जानवर यहाँ पे खुद चाहे तो वो जो है काम कर सकते हैं। आप जो है यहाँ पे जो टेलीपैथ है उसका जो इस्तेमाल है वो जो है कर सकते हैं। जिसके बाद ये लोग बाहर आते हैं, तभी सिन के पास एल्फ का जो है मैसेज आता है और ये बोलती कि मेरा जो काम है वो जो है फिनिश हो चुका है, अब मैं यहाँ पे आगे की तरफ जा रही हूँ। और साथ ही सिन बोलता है कि हम लोग एक बग्घी लेने आए थे और हमें बग्घी के लिए एक जो मॉन्स्टर है वो चाहिए जो हमारे कैरेज को यहाँ पे जो है घींच सके। जिसके बाद ये बोलती है ठीक है मैं समझ गई हूँ। और सिन बोलता है कि वैसे हम जो है यहाँ पे बरेनिया में हैं, तो यहाँ पे ये बोलते ठीक है मैं आ जाऊंगी एक दिन के अंदर, आप लोग जो है मेरा इंतज़ार कीजिए। वैसे यहाँ पे जो राजमहल के बंदे हैं वो काफ़ी डर चुके हैं क्योंकि यहाँ पे जो मून शॉप है वो जो है गायब हो चुकी है, लेकिन मैंने उनको जो है समझा दिया है जिसकी वजह से वो जो है अब शांत हो गए हैं। फिर जिसके बाद यहाँ पे एल्फ बोलती कि मैं सोच रही थी क्यों ना मैं शादी कर लूँ, तो यहाँ पे सिन बोलते कि वैसे ये बोल तो ठीक रही है, ये जो है काफ़ी सुंदर दिखती है और काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। तभी यहाँ पे एल्फ बोलती क्या आप यहाँ पे जो है जेलस फील कर रहे हैं, तो सिन बोलते हैं कि हाँ थोड़ा बहुत। तो एल्फ यहाँ पे काफ़ी खुश होती है, ये बोलती कि मास्टर मेरे लिए जेलस फील कर रहे हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि ये लोग यहाँ पे जो है जा रहे होते हैं आगे की तरफ। तभी टियारा को यहाँ पे जो एक ज्वेलरी पसंद आ जाती है, ये लोग जो है ज्वेलरी को देख ही रहे होते हैं। तभी यहाँ पे जो लेडी होती है ये बोलती है क्या तुम दोनों कपल यहाँ पे जो है लॉज को ढूंढ रहे हो, तो यहाँ पे ये दोनों बोलते कि हाँ हम जो है लॉज को ढूंढ रहे हैं। तो लेडी बोलती कि ठीक है मैं तुमको एक जगह बताती हूँ। यहाँ पे लेडी इनको जो एड्रेस बता देती है। फिर हम देखते कि ये लोग पहुँच जाते हैं और यहाँ पे जो लेडी होती है ये बोलती कि आप लोग को एक ही रूम चाहिए ना, तो ये दोनों बोलते कि नहीं हम दोनों को अलग अलग रूम चाहिए। यहीं पे सीन बोलते कि वैसे ये होटल काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली है, पता नहीं उस लेडी ने हमें जो है ये रिकमेंड क्यों किया। तो यहाँ पे जो टियारा होती है बोलती क्या पता सारे एडवेंचर इसी जगह पे रहते हो, इसलिए उस लेडी ने यहाँ पे जो है ये हमें रिकमेंड किया है। सीन जो होता है फिर होटल में पहुंच जाता है और ये रूम को देख के कहता है कि पूरे पैसे वसूल है। और यहाँ पे जो युकी होती है वो भी जो होती है अपने रूप में आ जाती है और यहाँ पे सो जाती है। और साथ ही सीन से पूछती है क्या मैं यहाँ पे बात कर सकती हूँ। सीन बोलता है कि हाँ तुम यहाँ पे बात कर सकती हो। इसका सीन कहता है क्यों ना मैं अपने जो वेपन है उनको जो है मेंटेन कर लूँ। ये जो होता है अपने वेपन को मेंटेन करना शुरू कर देता है। तभी यहाँ पे टियारा आती है और ये बोलती कि वैसे जो मास्टर है वो कहाँ पे है आपको पता है। तो यहाँ पे सिन बोलते कि मुझे ये तो नहीं पता कि वो अभी कहाँ पे है, लेकिन कल लेकिन कल तक वो यहाँ पे आ जाएगी। फिर सिन बोलता है क्यों ना हम लोग यहाँ पे डिनर कर लें। जिसके बाद ये लोग डिनर करने के लिए यहाँ पे बैठ जाते हैं। डिनर करने के बाद सिन बोलता है कि मुझे तो बात लेना है। तो यहाँ पे टियारा बोलती है कि मुझे भी बात लेना है। तो यहाँ पे जो युकी होती है ये बोलती है क्या तुम मेरे साथ बात लेना चाहोगी। तो टियारा बोलती है ठीक है। इसके बाद युकी यहाँ पे सिन के रूम में ही ले जाती है इसको जो है बात लेने के लिए। नेक्स्ट सीन में सिन सो रहा होता है और ये कहता है कि मुझे बिल्कुल भी सांस नहीं आ रही। नेक्स्ट सीन में ये लोग उठ जाते हैं और यहाँ पे सिन बोलता है कि मैं जाके यहाँ पे जो बग्गी है उसको जो है मॉडिफाई करूंगा। टियारा बोलती कि मैं आपको जो है देखूंगी क्योंकि मुझे काम नहीं आता है। यहीं पे सीन आ जाता है और बग्गी के टायर को यहाँ पे मॉडिफाई करना शुरू कर देता है और वो एकदम से ख़त्म भी कर देता है। यहाँ पे टियारा काफ़ी शौक में आ जाती है और ये बोलती कि तुम्हें इतने फास्ट तरीके से काम नहीं करना चाहिए था, तुम्हें कम से कम यहाँ पे जो एक दो मिनट तो लेने चाहिए थे। सिन बोलते हैं कि तुम बिल्कुल भी चिंता मत लो, ये जो है मेरी नॉर्मल स्पीड थी। तभी यहाँ पे एल्फ बोलती कि मास्टर मैं आ चुकी हूँ। सिन बोलते कि चलो तुम्हारी मास्टर आ चुकी है। जिसके बाद ये लोग आ जाते हैं जंगल में। जंगल में ही आते ही चौंक जाते हैं क्योंकि एक बहुत बड़ा वुल्फ इनके आगे खड़ा होता है। टियारा बोलती कि ये क्या है, तो सिन बोलते हैं कि ये यहाँ पे जो एक यूनिक मॉन्स्टर है। इसके बाद यहाँ पे एल्फ बोलती कि आप ही ने मुझे कहा था कि आपको एक जो है यहाँ पे मॉन्स्टर चाहिए जो यहाँ पे बग्गी को खींचे, इसलिए मैं इस मॉन्स्टर को यहाँ पे जो है लेके आ गई हूँ। तभी सिन बोलता है कि वैसे क्या तुम मुझे ये बताओगे कि आखिरकार ये जो मॉन्स्टर है ये तुमको कहाँ से मिला? तो यहाँ पे ये बोलती कि ये मुझे जो है पहाड़ों के अंदर मिला और मैंने इसके साथ कॉन्टैक्ट बना लिया है। तब यहाँ पे जो मॉन्स्टर होता है वो आता है और टियारा को सूंघने लग जाता है। तो सिन बोलता है लेकिन ये मॉन्स्टर तो यहाँ पे बहुत बड़ा है, आखिरकार ये बग्गी को किस तरह से खींचेगा? जिसके बाद यहाँ पे एल्फ बोलती कि तुम चिंता मत लो और ये यहाँ पे इसको छोटा होने को बोलती है। हम देखते हैं कि मॉन्स्टर छोटा हो जाता है। नेक्स्ट सीन में ये लोग यहाँ पे जो है बग्गी में बैठ के जा रहे होते हैं और यहाँ पे जो यूकी होती है वो जो होती है मॉन्स्टर से बात कर रही होती है। सिन बोलते हैं क्या तुम इस मॉन्स्टर से बात कर सकती हो? तो यूकी बोलती कि हाँ। इसके बाद सिन बोलता है कि मॉन्स्टर क्या बोल रहा है, तो यूकी बोलती कि ये अपनी जो कहानी है वो सुना रहा है। असल में ये अपने मॉम डैड के साथ यहाँ पे जो है फॉरेस्ट में रहा करता था, लेकिन एकदम से जो Adventure है उन्होंने जो है इसकी जो मॉम है और इसके जो डैड है उनको जो है मार दिया। सिन अपने मन के अंदर बोलते हैं कि मुझे भी काफ़ी बुरा लग रहा है क्योंकि मैं भी Adventure था और मैं मॉन्स्टर को मारा करता था। इसके बाद यहाँ पे जो युकी होती है ये बोलती कि उसके बाद ये जो है वहाँ से भाग गया और यहाँ पे एक एल्फ लड़की ने इसको जो है पकड़ा और ये जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग किया और जिसके बाद ये स्ट्रॉन्ग बन के दोबारा जो है यहाँ पे आ गया। तो यहाँ पे जो एल्फ होती है ये बोलती है लेकिन इसने मुझे देख के अपना जो गार्ड है उसे जो है डाउन क्यों कर दिया था? तो यहाँ पे युकी बोलती है क्योंकि ये बोल तुम्हारे अंदर से एक जो फैमिलियर खुशबू आ रही थी। इसके बाद यहाँ पे सिन बोलता है कहीं वो लड़की यहाँ पे जो टियारा है वो तो नहीं है। तो यहाँ पे मोस्टर हाँ बोलता है। टियारा बोलते कि हाँ मुझे याद आया जब मैं छोटी थी तब मैंने यहाँ पे एक जो है मॉन्स्टर को बचाया था जो मुझे एक पपी लगता था, क्या ये वही पपी है? तो यहाँ पे मॉन्स्टर बोलता है कि हाँ मैं वही पपी हूँ, ये बात हंड्रेड साल पहले की है। तो ये बोलती कि हाँ ये सौ साल पहले की बात है। जिसके बाद एल्फ तय करती कि वो अपना कॉन्टैक्ट तोड़ देगी और यहाँ पर टियारा कॉन्टैक्ट बना देगी। तो ये जो होती है अपना जो कॉन्टैक्ट होता है वो तोड़ देती है। इसके बाद टियारा इसके पास आती है और यहाँ पे अपना जो कॉन्टैक्ट होता है वो बनाती है, लेकिन इसको यहाँ पे जो है काफ़ी कमजोरी फील हो रही होती है और ये नीचे गिरने वाली होती है। तभी जो सीन होता है वो पकड़ लेता है। यहाँ पे टियारा बोलते कि मैंने कुछ ज़्यादा ही मैजिक का इस्तेमाल कर लिया जिसकी वजह से मुझे कमजोरी लग रही है। मोस्टर भी इसके पास आता है। टियारा बोलते कि तुम चिंता मत लो मैं ठीक हूँ। जिसके बाद ये लोग जंगलों के अंदर जाने लग जाते हैं। तभी हम देखते कि दो बीस्ट मैन यहाँ पे जो है आ जाते हैं इनको जो है लेने के लिए। यहाँ पे एल्फ बोलती कि मैंने पहले लेटर लिख दिया था कि यहाँ पे हम जो है आ रहे हैं। एल्फ इन लोगों को बोलती कि हमें अपने विलेज तक ले चलो। तो ये लोग बोलते ठीक है हम समझ गए हैं। जिसके बाद ये लोग यहाँ पे जो इनको विलेज की तरफ ले जा रहे होते हैं। जिसके बाद हम देखते कि ये लोग यहाँ पे जो है पहुँच जाते हैं। यहाँ पे जो बीस्ट मैन होता है ये बोलते हैं कि मास्टर आपसे जो मिलने कोई आया है। जिसके बाद ये लोग अंदर जाते हैं। तभी इनका जो लीडर होता है वो शिन को देखता है और ये बोलता है कि मास्टर मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि हम लोग यहाँ पे जो है दोबारा मिलेंगे कभी। अब दोस्तों यहीं पे ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है। उम्मीद है ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नीचे comment भी कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक comment मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है और भी ऐसी नई नई वीडियो बनाने के लिए। तो ये मेरी आपसे जो है हाथ जोड़ के विनती कि प्लीज़ आप लोग मेरे लिए 40 comment कर दीजिएगा। जैसे 40 comment करोगे वैसे ही अगला एपिसोड आ जाएगा और, और भी लंबा आएगा। मिलता हूँ अगले एपिसोड में, जब तक के लिए बाय बाय।